हेलो दोस्तों, armaan_electronic_city में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम आपको देखिए एक रनिंग बोर्ड की वायरिंग करना बताएंगे। कुछ दोस्तों के हमारे पास कमेंट्स लगातार आ रहे थे तो हम उनकी फरमाइश पे ये वीडियो बना रहे हैं। दोस्तों इसमें दो स्विच है दोस्तों और एक फाइव पिन सॉकेट है या टू पिन सॉकेट है। इस बोर्ड की वायरिंग करना सिखाएंगे और इसमें हम बताएंगे किस तरह से इस बोर्ड में आप isolator लगा सकते हैं, isolator में किस तरह से कनेक्शन होते हैं, वो सब कुछ बताने वाले हैं इस वीडियो में। तो वीडियो को ज़्यादा से लाइक करें, ज़्यादा से शेयर करें और स्किप तो बिल्कुल ना करें वीडियो को। और चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों हमें करना ये होगा कि हम इस बोर्ड में फेस देने यानी लाइन देंगे। और आपको एक बात और बता दें, जब भी हम इसके कनेक्शन करेंगे, वायरिंग करेंगे तो अच्छे से सॉकेट और कम से कम डेढ़ एम एम का वायर लेंगे। मैं वायरिंग करना बता रहा हूँ इसलिए किसी भी वायर से आपको बता सकता हूँ, लेकिन आपको डेढ़ एम एम का वायर लेना है छः एम्पर के स्विच सॉकेट में। तो चलिए वायरिंग शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों हमें करना ये है कि जो हमारे दो स्विच हैं, ये उस स्विच के जो नीचे वाले पॉइंट पर देखिए इस तरह से हमें दे देना है फेस, यानी कि लाइन, जो मेन लाइन आती है या मीटर से ले सकते हैं या बोर्ड से, कहीं से भी अगर आपको मेन लाइन लेनी है तो सबसे पहले हम दोनों स्विचों में हम यहाँ पर मेन लाइन दे देंगे। इस तरह देखिए वायर की हमने तो पीवीसी हटा दी है और इस तरह से दोस्तों हम दोनों स्विचों पे इस तरह से देखिए हमने मेन लाइन दे दी है। अब दोस्तों हमें करना ये है, जो ये इस तरह से देखिए हम ये करना है, ये वायर ले लिया है हमने, जो मेन लाइन वाला बाहर से आ रहा है, पोल से हो या बोर्ड से हो या मीटर बोर्ड से हो, कहीं से भी जो आपको फेस लेना है वो स्विच से काटना है, यानी कि जो भी हमें सिर्फ जो स्विच से फेस ही काटना होगा। देखिए अब दोस्तों हमें करना है कि हम फाइव पिन स्विच के कनेक्शन करना बताएंगे किस तरह से आप कर सकते हैं स्विच से। तो देखिए हम स्विच के ऊपर वाले पॉइंट से यानी स्विच के आउटपुट वाले पॉइंट से इस तरह से वायर को, एक वायर को हम इस तरह से ज्वाइन कर लेंगे और हम बताएंगे किस तरह से हमें कनेक्शन करने हैं। ये देखिए हमने ले लिया। अब वो देंगे हम सॉकेट पे, ठीक। ये देखिए सॉकेट पे हमें राइट साइड पे देना है, तो देखिए स्विच से फेस काट कर हम दे देंगे राइट साइड पे सॉकेट पे। स्टेप बाय स्टेप दोस्तों हम बता रहे हैं, स्किप बिल्कुल ना करें वीडियो को। इस तरह से अगर आप वायरिंग सीख लेंगे तो किसी भी बोर्ड की आसानी से वायरिंग कर लेंगे। दोस्तों देखिए अब दोस्तों हमें करना है दूसरा वाला जो स्विच है हमारा, इससे हम करेंगे टू पिन सॉकेट के कनेक्शन। तो स्विच के ऊपर वाले पॉइंट से हम फेस काटेंगे क्योंकि नीचे वाले पॉइंट पर डायरेक्टली फेस आ रहा है दोस्तों। तो स्विच के ऊपर वाले पॉइंट से फेस काट कर सॉकेट के ऊपर वाले ही पॉइंट पे दे देंगे। इस तरह से देखिए इस टू पिन सॉकेट में दो ही होते हैं तो इसमें हम ऊपर वाले पॉइंट पे दे देंगे। इस तरह से देखिए दोनों सॉकेटों में स्विच से फेस दे दिया। अब दोस्तों हम देंगे न्यूट्रल। न्यूट्रल के लिए ब्लैक कलर का वायर ले लिया हम दोस्तों, और दोस्तों न्यूट्रल देंगे सबसे पहले हम टू पिन सॉकेट को। टू पिन सॉकेट का जो एक पॉइंट बचा हुआ है उस पर दे देंगे न्यूट्रल। और न्यूट्रल दोस्तों कॉमन होता है, हम एक दूसरी जगह से दूसरी जगह पे ले जा सकते हैं। देखिए इस तरह से देखिए अब ये यहीं से न्यूट्रल उठा के हम दे देंगे इस तरह से दोस्तों। देखिए फाइव पिन सॉकेट को।
दो कलर के वायर को इस्तेमाल करेंगे तो कभी भी बोर्ड रिपेयर करने में आपको कोई दिक्कत, कोई परेशानी होगी नहीं। तो दोस्तों देखिए ये वायरिंग पूरी कंप्लीट हो गई है। दोस्तों देखिए ये वायरिंग पूरी कंप्लीट कर दी हमने। और दोस्तों अब इस तरह से देखिए, हाँ, अब हम बताएंगे किस तरह से दोस्तों isolator के आप कनेक्शन करेंगे। ठीक है, isolator कनेक्शन करना हम बता देंगे। तो isolator कनेक्शन करने का सबसे आसान तरीका दोस्तों ये है कि नीचे वाले पॉइंट में जहाँ पर आपको लिखी होगी लाइन, इस तरह से देखिए लाइन लिखी होगी, ऊपर लिखा होगा लोड। तो लाइन में हमें दोस्तों ये करना है, जो हमारा मेन लाइन आ रही है, मतलब लाइन मीटर बोर्ड से हो या पोल से हो, कहीं से भी जो मेन आ रही है वो हमें दे देना है नीचे वाले पॉइंट पे जहाँ लाइन लिखी हुई है। तो इस तरह से देखिए हमने फेस दे दिया है। isolator में ये बेनिफिट रहता है कि न्यूट्रल और फेस दोनों ही कटते हैं दोस्तों देखिए, और इसके बराबर वाले पॉइंट पे हम दे देंगे न्यूट्रल। ठीक है दोस्तों, इस तरह से आप isolator के कनेक्शन करना भी सीख लेंगे। इस तरह से देखिए जो मेन लाइन आ रही थी हमने वो दे दी isolator पे, डायरेक्टली बोर्ड पे ना दे के हमने isolator पे दी है। अब हम isolator से ही काट के दोस्तों देंगे बोर्ड पे, यानी कि बोर्ड को हम जो करंट देंगे वो isolator से काट के देंगे। तो दोस्तों देखिए ये देखिए बोर्ड के वायर है, मेन लाइन तो हमने दे दी है, isolator में हमारी आ गई है। अब हम दो कनेक्शन करेंगे, जैसे कि ये लाइन लिखी है लोड, तो लोड यानी ऊपर वाले पॉइंट पर हमें दे देना है बोर्ड के वायर, न्यूट्रल और फॉल्स दोनों। दोस्तों ये इस तरह से अगर ये उल्टे कनेक्शन कर देंगे आप तो ये एमसीबी, जो एमसीबी हो या isolator हो, शॉर्ट सर्किट पर ट्रिप नहीं होगा। इसलिए लाइन पे नीचे से लाइन दी जाती है, ऊपर से लोड दिया जाता है। इस तरह देखिए कनेक्शन पूरी तरह से दोस्तों कंप्लीट हो गया है, हमने बहुत ही आसान तरीके से कर दिया है। इस तरह से अब हम दे देंगे देखिए isolator को करंट, मेन लाइन में करंट दे देंगे। इस तरह से देखिए स्टेप बाय स्टेप दोस्तों बता रहे हैं, प्लीज़ स्किप ना करें। देखिए हमने ये देखिए एमसीबी से ये उठा दिए, isolator उठा दिया है। अब देखिए isolator जब ड्रॉप करेंगे तो लाइन बोर्ड पे करंट जाना बंद हो जाएगा। ठीक है, हम बोर्ड से भी ऑन ऑफ कर सकते हैं। अब देखिए टू पिन सॉकेट को भी हम चेक कर लेते हैं इसी तरह से। ठीक है दोस्तों, ये देखिए बहुत ही आसान तरीका। देखिए इस तरह से हमने चेक करते समय हमेशा सावधानी बरते दोस्तों। देखिए अब ये isolator बंद कर देते हैं। तो isolator लगाने दोस्तों ये फ़ायदा होता है, कभी भी कोई शॉर्ट सर्किट अगर होता है घर में बोर्ड में आपके, तो ये isolator एकदम ट्रिप हो जाएगा और आपकी कोई भी नुकसान नहीं होगा। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, ज़्यादा शेयर करें। जिसने भी हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब किया, अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो देखने के बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद।